बागेश्वर धाम महाराज ने इंदौर में मीडिया से कहा कि उनकी खुद की एक पार्टी है, एक दल है जिसका नाम है बजरंगबली पार्टी और चिन्ह है बालाजी का गदा। ये सुनकर पत्रकारों में हंसी का माहौल बन गया और बागेश्वर धाम सरकार ने यह बात कहकर सबका दिल जीत लिया। बागेश्वर धाम के महाराज पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने इंदौर में जब मीडिया के कैमरों के सामने अपने अलग ही अंदाज में बेबाकी दिखाई तो पत्रकार भी अचरज में पड़ गए। दरअसल सबसे दिलचस्प तो ये रहा कि जब पत्रकारों ने बागेश्वर धाम सरकार से पूछा कि क्या आप भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को समर्थन करते हैं क्या, तो उन्होंने जवाब दिया कि उनकी तो खुद की पार्टी है जिनका नाम बजरंगबली पार्टी है और चुनाव चिन्ह है बालाजी का गदा। ये सुनकर पत्रकार वार्ता में हंसी का माहौल बन गया।
एक पार्टी को करते हैं जिसका नाम है बजरंगबली की पार्टी, उसका उसका निशान है मुगदर और उसका नारा है जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। वोट जरूर दीजिएगा।
इतना ही नहीं, जब उनसे पूछा गया कि यदि आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कुछ देश के लिए मांगने का मौका मिले तो आप क्या मांगेंगे, इस पर उन्होंने बेहतरीन जवाब देते हुए क्या कुछ कहा, जरा आप खुद ही सुनिए।
देश को मकान दें या ना दें, देश को जो है बहुत ज़्यादा रोडें सड़कें दें या ना दें, लाइट दें या ना दें, पर देश में बहुत अच्छे गुरुकुलम की व्यवस्था जरूर दे दें। गुरुकुलम मांगेंगे हम तो। गुरुकुलम की व्यवस्था में अगर भारत लौट कर आ गया तो फिर हम मकान स्वयं बनवा लेंगे हमारे बच्चे, रोडें स्वयं डलवा लेंगे हमारे बच्चे। भारत में ना नौकरी मिले विदेशन में जाके ले लेंगे।
वहीं जब उनसे पूछा गया कि राहुल गांधी की अर्जी कब स्वीकार होगी तो उन्होंने कहा कि सबकी अर्जी स्वीकार होगी।
आप टोकन नंबर डालिए, सबकी होगी, केवल उनकी क्या, भारत का क्या।
इस दौरान अपने मस्ताने अंदाज में बागेश्वर धाम सरकार ने पत्रकारों के सवालों पर अपने खुलकर राय रखी और देश की वर्तमान समस्याओं से लेकर ज्ञानवापी मस्जिद जैसे मुद्दों को भी अपने तर्कों से साफ कर दिया।
ज्ञानवापी में साधु संतों का और हमारा सबका कहना है वहां शिव है, उसमें कोई संदेह नहीं है। शंकर जी विराजमान हैं, हैं, हैं और न्यायालय न्यायपालिका उस पर अपना काम कर रही है। हमें विश्वास है सनातनियों की जीत होगी, जैसे राम मंदिर पर हुई वैसे ज्ञान कौन से कुरान में ज्ञानवापी शब्द आया है जरा हमें बता दें। संस्कृत में तो आया है पर कुरान में आया कभी ज्ञानवापी नहीं आया ना। तो ज्ञान वापी, ज्ञान वापी का मतलब जानते हो, बापी माने होता है कुआं, ज्ञान माने होता है ज्ञान का कुआं, ज्ञान का कुआं ही ज्ञान वापी है। तो विश्वनाथ के बगल में ज्ञान का कुआं होगा, हु नहीं होगा।
कुल मिलाकर बागेश्वर धाम सरकार इन दिनों देश के बड़े मुद्दों पर भी अपनी बेबाक राय जाहिर कर रहे हैं और अंधविश्वास से दूर रहकर भक्ति में लगने और बालाजी की आराधना में जुटने के लिए अपने लक्ष्य में जुटे हुए हैं। Bureau report, MP news, Indore.